हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टॉक एंड क्रिप्टो पर। आज हम जानेंगे what is blockchain technology, कि आखिर क्या है ये Blockchain Technology, किस तरह ये काम करती है, क्या है इसके फ़ायदे, क्या है इसके नुकसान, इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। और अगर आप ये वीडियो एंड तक देखते हो तो मेरी ये गारंटी है कि इसके बाद अगर आपको कोई भी पूछे what is blockchain technology तो आप उसे एक सेकेंड में डिफाइन कर पाओगे। हेलो गाइस, मैं हूं Mohit Lamba, आप देख रहे हो स्टॉक एंड क्रिप्टो। चलिए शुरू करते हैं। Blockchain एक डेटाबेस है। So now what is database? Database यानी कि एक collection of data and information जो कंप्यूटर नेटवर्क्स पर इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर्ड होती है। तो Blockchain भी एक तरह का डेटाबेस है जहाँ पे इंफॉर्मेशन को ब्लॉक्स की मदद से स्टोर किया जाता है। हर ब्लॉक तीन चीज़ों से बनता है। पहली चीज़ डेटा, इसमें स्टोर्ड इंफॉर्मेशन की बेसिक डिटेल्स होती है। दूसरी चीज़ हैश, हर एक ब्लॉक के पास अपना एक हैश होता है, यानी कि अपना एक अलग कोड होता है जो हर एक ब्लॉक को एक दूसरे से डिफरेंट बनाता है। It means that hash is used to uniquely identify every block. तीसरी चीज़ होती है hash of the previous block. हर एक ब्लॉक के पास अपने हैश के साथ अपने जो पीछे वाले हैश की इंफॉर्मेशन है वो भी स्टोर होती है। तो इन शॉर्ट हर एक ब्लॉक तीन चीज़ों से बनता है, data, hash and hash of the previous block. इस तरह जब बहुत सारे ब्लॉक्स एक दूसरे से जुड़ते हैं तो बन जाती है एक सिंगल Blockchain. Blockchain को हैक करना नियरली इम्पॉसिबल है क्योंकि हर एक ब्लॉक का जो ट्रांजैक्शन कोड है यानी कि हैश है वो दूसरे ब्लॉक से अलग होता है और मोस्ट इंपॉर्टेंटली अपने पीछे वाले ब्लॉक से जुड़ा हुआ होता है। तो अगर किसी ने Blockchain के एक कोड का नंबर भी चेंज करने की कोशिश की तो पूरी Blockchain खराब हो जाएगी और वो हैक इजीली आइडेंटिफाइड हो जाएगा। जिस तरह हमने डेटाबेस को देखा कि ये कंप्यूटर नेटवर्क्स पे स्टोर होता है, उसी तरह Blockchain भी कंप्यूटर नेटवर्क्स पे स्टोर होती है क्योंकि blockchain is also a database. Blockchain का मेन पर्पस होता है इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड करना और उसे डिस्ट्रीब्यूट करना, लेकिन Blockchain अपने रिकॉर्ड किए हुए डेटा को एडिट करने की परमिशन नहीं देता है और इसी कारण इसे हैक करना मुश्किल है। इस दुनिया में Blockchain पहली बार 1991 में आया through Stuart Haber and W Scott Stornetta, लेकिन इसका पूरी तरह इस्तेमाल 2009 में किया गया जब एक अननोन क्रिएटर सतोशी नाकामोटो ने बिटकॉइन का आविष्कार किया। बिटकॉइन ये एंटायरली Blockchain Technology पे बेस्ड है। तो इन शॉर्ट Blockchain ये एक इंस्ट्रूमेंट है जिसमें हम लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को स्टोर कर सकते हैं without any tension and full security. तो देख लेते हैं कि how blockchain helps cryptocurrencies. Blockchain ये एक स्पेसिफिक डेटाबेस है फॉर क्रिप्टोस जो cryptocurrency के हर एक ट्रांजैक्शन को सेफली एंड सिक्योरली रिकॉर्ड करता है। रिकॉर्ड करने के बाद इस स्टोर्ड इंफॉर्मेशन को वो डिसेंट्रलाइज्ड कंप्यूटर नेटवर्क्स पर स्प्रेड आउट कर देता है। इसी कारण स्टोर्ड इंफॉर्मेशन को बिना किसी सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी के हैंडल करना बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाता है, टाइम सेव होता है, रिस्क भी कम हो जाता है और most importantly process and transaction fees save हो जाती है।
तो चलिए blockchain के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस पर एक नज़र डाल लेते हैं। पहला एडवांटेज है इंक्रीजेस एक्यूरेसी, दूसरा है कॉस्ट रिडक्शन क्योंकि इसमें थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शंस डिलीट हो जाते हैं, और तीसरा है transactions are one to one basis and highly secured. जैसा कि हमने अभी देखा कि इसमें कॉस्ट रिडक्शन पॉसिबल होती है क्योंकि इसमें थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शंस नहीं होते हैं, और जैसे कि थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शंस नहीं है तो वन टू वन बेसिस पे हर एक ट्रांजैक्शन होता है और सिक्योरिटी बहुत ही ज़्यादा होती है। डिसएडवांटेजेस की बात करेंगे तो एट प्रेजेंट लो स्पीड, ये इसका एक डिसएडवांटेज है क्योंकि फिलहाल Blockchain Technology वर्ल्ड वाइड इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं है और इसी कारण इसकी स्पीड बहुत लो है। लेकिन आने वाले टाइम में जैसे जैसे टेक्नोलॉजी डेवलप होती जाएगी इसकी स्पीड ऑटोमेटिकली इंक्रीज होती जाएगी। तो I hope दोस्तों कि ये वीडियो देखने के बाद आपको Blockchain Technology का पूरा कंसेप्ट क्लियरली समझ आ चुका होगा। अगर आपको और इंटरेस्टिंग कंसेप्ट जानने हैं जैसे कि वेब 3.0 क्या होता है, Metaverse क्या होता है, DeFi क्या होता है, तो मैंने उस पर ऑलरेडी डिटेल वीडियोस बना के रखी है जिसकी लिंक आपको वन बाय वन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो मैं आपको रेकमेंड करता हूँ कि वो वीडियोस भी जाके देखें क्योंकि दूसरों के पहले आपको उस इन्फॉर्मेशन का नॉलेज मिल जाए। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर देना, मैक्सिमम लोगों के साथ शेयर कर देना, और ऐसे इंटरेस्टिंग कंसेप्ट्स अगर मैं और बनाऊं तो उसके बारे में मुझे आइडियाज़ comment सेक्शन में ज़रूर बताना। तो ऐसे ही स्टॉक मार्केट और cryptocurrency market related videos के लिए देखते रहिए स्टॉक एंड crypt. जय हिंद।